अब देखते हैं खबर विस्तार से मतदान के लिए बस्तर संभाग के कई पोलिंग बुथों में मतदान दलो को उड़न खटोले से मतदान केंद्रों तक पहुंचाया गया साथी सुरक्षा के भी तगड़े इंतिजाम किया गया है हर मतदान केंद्र में तकरिबन 30 जवानों की तैनाती की गई है विधासबर चुनाओ के लिए प्रथम चरण के मतदान के लिए मतदान दलो को हेलिकॉप्टर के जरिये पहुंचाया गया 40 नकसल प्रभावित मदान केंदरों को अती सववेदर शिल मदान केंद घोशत किया गया है इन मदान केंदरों में पीठाफीन अधिकारी समेट तमाम निर्वाचन दलों को उनके केंदरों तक सुरक्षित पहुचाया जा चुका है सुरक्षा के लिहाज से बस्तर में सुरक्षा बल के साथ ही मद्दान कर्मियों के खाने और रहने की ववस्था की गई है साथ में जरूरत की समागरी के साथ दवावों की कीड भी निर्वाचन योग की तरब से उन्हें दे दी गई है गोरतलब है कि जगरगुंडा, चिंतलनार, बुरकापाल, किष्टाराम भेजजी, गोलापली के अलावा और भी कई ऐसे मद्दान केंद्र है जो नकसल प्रभाईद है सुक्मा एक काफी रकसल प्रभाईद अलागा है, जो मेजर चैलेंज हमारा चुनाव में है, वो यही है कि बिना किसी नुकसान के हम चुनाव पूरा करवा पाएं इसके लिए डिस्ट्रिक्ट प्रशाशन ने एवं पुलिस ने दोनों ने ही पूरे अच्छे से तैयारी की है बाहर से काफी ज़दा मातरा में CPI में हमारे आई हैं जिनको भी जूटी में लगाया गया है पिछले एक महिने से वो एरिया डॉमिनेशन, आउपरेशन्स और सारी यूटी वो लो कर रहे हैं साथ ही हम लोग भी जो क्रिटिकल पॉकेट्स हैं हमारी उन्हें भी एरिया डॉमिनेशन और गश्ट की लगातार कारवाई जारी है सभी पोलिंग बूत, सभी पार्टियों दोरह हमारे देख भी लिये गए हैं तो सभी पोलिंग बूत के लिए हमने अलग-अलग प्लान किया है तो हर जगे हम लोग इस बार हमारी कोशिश ये रहे कि शान्ती पून बिना किसी हिंसा के मद्दान हो सके मद्दान का परसेंटेज भी बड़े, इसकी हमारी कोशिश है और अब तक हमें लगता है कि हमें इस कोशिश में अपना सफल भी शतिसगण में 18 विधानसभा सीटो के मद्दान के लिए 18 जीलों में सुरक्षा बलों की करीब 600 कमपनिया तैनात की गई है बस्तर संभा के साथ जीलों में राज्य के 25,000 जवान पहले से ही तैनात है जिन में जीला पुलिस बल, ससत्र बल, जीला रिजर्व बल के जवान भी शामिल है लेकिन चुनाव के लिए तकरीबन 70,000 की संख्या में अतिरिक्त फोर्स बस्तर में चुनावी सुरक्षा में तै नियूली अपडेट्स के लिए वैल आइकॉन का दबाय